मेरा समझता हूँ कि अंतरात्मा से उन्होंने वोट डाला है और ये शानदार जीत हमको मिल गई। मेरे लिए मुश्किल काम नहीं हुआ, पर ये जरूर हुआ कि इस सरकार के फेलियर उजागर हो गए और इस सरकार यह ज्यादा देर अब चलने वाली नहीं है। नौ वोट है ना, तो नौ मिनट से आपको क्या पता Congress के चाहिए। यहाँ हमारा ऑपरेशन लोटस सुक्खू जी ने कर दिया है, तो हमने क्या करना।
भारतीय जनता पार्टी ने शिमला Rajya Sabha सीट पर जीत दर्ज की है और इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं Harsh Mahajan. आप सबसे पहले तो ये बता दीजिए कि 25 सीटें आपके पास थी, ये 34 का आंकड़ा कैसे बनाया आपने?
ये जो सुक्खू से सरकार, सरकार से नाराज थे लोग और बड़े ओपनली नाराज थे और मेरे टच में थे, क्योंकि मैं पहले Congress में ही था, तो मेरे से विधायकों को मैं जानता हूँ सबको। मैं उनके पास पर्सनली गया, वोट मांगा और बड़ी साफ नीति से वोट मांगा कि अगर आप खुश हो तो खुश रहो, अगर नहीं हो तो आप मेरे को वोट डालो। तो मेरा समझता हूँ कि अंतरात्मा से उन्होंने वोट डाला है और ये शानदार जीत हमको मिल गई।
आप Congress के साथ पाँच दशकों तक रहे, तीन चुनाव जीते आपने और कभी कोई चुनाव हारा नहीं।
हाँ बिल्कुल। नहीं
आपको वीरभद्र सिंह जी जो स्वर्गीय हैं, उनका रणनीतिकार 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 माना जाता है उनका, तो क्या जो रणनीति आपने सीखी उसका इस्तेमाल Congress के खिलाफ ही हो गया?
नहीं, वो तो मेरे गुरु थे। नहीं नहीं नहीं, ऐसी थी कि वीरभद्र सिंह जी मेरे गुरु थे और मैं उनकी बहुत आदर करता हूँ, उनके परिवार की आदर करता हूँ। तो जो उन्होंने मेरे को सिखाया या उनके माध्यम से मैंने ये सारी तस्वीर देखी हिमाचल प्रदेश की, वो मेरे काम आई और मैं जीत गया। बस यही बात है, कोई सिंपल है, मेरी रा-, बड़ी राजनीति नहीं है। मैं लोगों के लिए काम करता हूँ, बिना पार्टी लाइन के काम करता हूँ, बिना व-, किसी भी वर्ग का आदमी हो उसके साथ हमारा अच्छा है और सारे इलाके में हिमाचल के जानता हूँ, इसलिए कोई मेरे लिए मुश्किल काम नहीं हुआ। पर यह जरूर हुआ कि इस सरकार के फेलियर उजागर हो गए और इस सरकार यह ज्यादा देर अब चलने वाली नहीं है, क्योंकि आज कुछ और लोग हमारे से संपर्क कर रहे थे कि अब हम ऊपर नहीं आएँगे इनके अगेंस्ट।
तो Congress के सिर्फ छह जो एमएलए थे उन्होंने crossvoting आज की है।
बिल्कुल ठीक है, तो नौ, नौ वोट है ना, तो नौ मिनट से आपको क्या पता Congress के चाहिए है ना।
आप दावा कर रहे थे कि बहुत सारे लोग हैं,
तो हाँ, मैं यही मान रहा हूँ हाँ, कि सभी Congress के हैं और जो बाकी है वो एक उनमें एक कॉन्शियस भी थी कि चलो हमने अपनी पार्टी का स्थान खत्म कर दिया अब, है ना, उनको वोट दे के Congress को, अब वो ओपनली हमारे साथ है और ये सरकार गिर जाएगी।
आप मान रहे हैं सभी Congress के हैं। अगली अगली क्या स्ट्रेटजी है? ऑपरेशन लोटस ब्लूम कर रहा है शिमला में।
स्ट्रेटेजी नहीं, पर ऑपरेशन लोटस की बात ही नहीं है। यहाँ हमारा ऑपरेशन लोटस सुक्खू जी ने कर दिया है, तो हमने क्या करना। तो ये सरकार फेलियर है, ये सरकार अपनी गारंटीज, अपने जो वायदे किए थे लोगों से कुछ नहीं कर सकी।
और इसलिए लोग हिमाचल तो छोटी छोटी स्टेट है, पढ़े लिखे लोग हैं हमारे सिंपल लोग हैं, तो वो बोलते नहीं इस चीज को। तो अब वो नाराज हैं तो नाराज हैं, अब उनको मनाना तो इनका काम था ना, वो हमने मना लिए।
तो अब भारतीय जनता पार्टी फ्लोर टेस्ट की मांग करेगी?
बिल्कुल करेगी, फ्लोर पे गिरेंगे ये ऑन दी, तो इसमें कोई शक की बात नहीं है। वाई नॉट, जबकि तो कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो वो तो करती है ये चीज, तो हमको करना चाहिए।
आपने आपने कहा स्वर्गीय वीरभद्र सिंह आपके राजनीतिक गुरु थे, तो आपको लगता है कि उनके चले जाने के बाद Congress में बिखराव हो गया और जो स्थिति आज है, देखिए सत्तारूढ़ दल होने के बावजूद भी एक सीट पर जीत नहीं दर्ज कर पाया?
बिल्कुल, ये तो वीरभद्र जी इतने टॉल लीडर थे, छह दफा मुख्यमंत्री रहे, इक्कीस बाईस साल उनका टेन्योर रहा, तो वो तो एक हिमाचल के बहुत टॉल लीडर थे, टॉलेस्ट लीडर थे, उनसे तो है। पर अब मैं देख रहा हूँ कि भारतीय जनता पार्टी की कार्यशैली जो है आज की डेट में मोदी जी के अंडर या अमित शाह जी के अंडर या नड्डा साहब के अंदर, वो अब कोई Congress में रहने वाला नहीं है। जिसको ये जो Congress तो वैसे डिसमेंटल हो रही है, Congress में तो अब वही रह गए जिसको भारतीय जनता पार्टी नहीं लेना चाहती, वही आदमी है। अब वो जो इनकी गुटों की राजनीति और इनकी फाइव स्टार कल्चर और इनका वो उसी में लगे हुए हैं अभी तक। ये जो भी राइट माइंडेड आदमी होगा जिसकी थोड़ा सूझबूझ रखता होगा, मैं तो पिछली इलेक्शन से पिछली इलेक्शन में मैं चले गया भारतीय जनता पार्टी में, मेरे को पता था कि अब ये फ्यूचर की पार्टी यही है, हमारी फ्यूचर हमारी पार्टी में तो बुरा हाल हो गया। तो आज वो इतनी डिसकंटेंटमेंट है, पीसीसी अध्यक्ष कुछ और बोलती हैं, राजीव शुक्ला जी कुछ और बोलते हैं, सुक्खू जी अपनी लगाते हैं, वो तो इंसान ही जिद्दी हैं, तो इसलिए ये काम नहीं चलने वाला।
अब Mahajan जी, जिन छह Congress विधायकों ने आज crossvoting की है, उनमें से कई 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 वरिष्ठ भी हैं, आपको लगता है उनको मंत्रिमंडल में जगह नहीं दी कि उन्होंने नाराजगी अब का बदला ले लिया?
आप फिर से भी आ गए ऐसे ना भाई साहब, जो इतने वरिष्ठ हो जाए ना, उनको अपने आगे भी उन्होंने फ्यूचर भी देखना है। जब उनका वोटर ही ये बोलेगा कि जी सरकार में काम नहीं हो रहे, या तो उनको अपने लोगों की राय तो लेनी पड़ेगी, वो विधायक उन्होंने बनाए हैं, तो इसलिए रुष्ट हैं लोग। और अभी मेरे से और भी कुछ मिनिस्टर्स बात कर रहे थे, तो यही कह रहे थे कि भाई ये तो अब दो दिन दिनों की मेहमान है सरकार, हम भी अब अपना दायित्व पूरा हो गया, अब हम छोड़ देंगे।
अब सुखविंदर सुक्खू ये कह रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी ने उनके विधायक किडनैप कर लिए सर।
नहीं नहीं आई है सारे, किसी ने किडनैप नहीं जी नहीं, बिल्कुल नहीं ले गए, यही है, अब अभी गवर्नर साहब के जाएंगे।
पंचकुला ले गए उनको? शुक्रिया। ये थे Harsh Mahajan जो हमें बता रहे थे कि भारतीय जनता पार्टी के छह एमएलए ने भले ही crossvoting की हो, लेकिन उनकी संख्या ज्यादा है। सिर्फ छह नहीं, कई और विधायक Congress के इस वक्त भारतीय जनता पार्टी के संपर्क में है। Harsh Mahajan खुद दावा कर रहे हैं कि अगले दो तीन दिनों में सरकार गिर सकती है और Congress की उल्टी गिनती शुरू हो गई है।